गोड़े के पीछे और पैसे वालों के आगे कभी मत चलो क्योंकि वह कभी भी लात मार देते हैं जो नहीं मिला वो बहतर नहीं था जो है वह बहतर है और जो आगे मिलेगा वो बहतरीन होगा क्रोध में भी सब्दों का चुनाओ ऐसा होना चाहिए कि कल जब गुस्सा उत्रे तो खुद की नजरों में सरमिंदा ना होना परे हम ऐसे समाज का हिस्सा है दोस्तों जहां बाप की इज़्जत बेटी के हाथ में होती है लेकिन जाइदाद के कागजात बेटे के हाथ में खुदा तूने तो लाखों की तकदीर सवाड़ी है मुझे दिलासा तो दे कि अब तेरी बाड़ी है नायाब हीरा बनाया है रवने हर किसी को पर चमकता वही है जो दरासने की हद से गुजरता है समझने वाला मुश्कुराहट के पीछे का दर्द भी समझ जाएगा ना समझने वाला चाहे तुम उसके सामने रोदो नहीं समझेगा इंसान का बरप्पन उसकी हैसियत नहीं उसकी इंसानियत तै करती है बुद्धिमान वही होता है जो ये जानता है कि उसे बेवकूप कब दिखना है इतने काम्याब तो जरूर बनो कि जो आज मजाक उड़ा रहे हैं वो कल सर्मिंदा हो जाए हिस्तों में समझदार बनो, वफादार बनो, असरदार बनो मगर दुकानदार मत बनो बहुत जरूरी है जिन्दिगी में थोड़ा खालीपन, तोकि यही वो जगा है जहां हमारी मुलाकात हमसे होती है माइंड सेट हमेशा ऐसा रखना चाहिए, जो मुझे आता है वो मैं कर लूँगा और जो मुझे नहीं आता है वो मैं सीख लूँगा अगर आप वो चीजे खड़ित्ते हैं, जिनकी आपको जरूरत नहीं है, तो जल्द ही आप वो चीजे बेचेंगे, जिनकी आपको जरूरत है किस्सा बना दिया उन लोगों ने भी मुझे, जो कल तक मुझे अपना हिस्सा बताया करते थे जीवन में ऐसी सोच रखिये, जो खोया उसका गम नहीं, पर जो पाया वो किसी से कम नहीं जो नहीं है वो एक ख्वाब है, पर जो है वो ला जवाब है नायाब होते हैं वो लोग, जो गुसे में भी किसी से बात करने की तमीज नहीं भूलते बिछरने का तो वो पहले ही इरादा कर चुके थे उन्हें तो बस मेरी तरब से कोई बहाना चाहिए था जितना ज़्यादा हो सके खामोस रहना ही अच्छा है क्योंकि सब से ज़्यादा गुना इंसान से जुबान ही करवाती है जरूरी नहीं सब की नजरों में अच्छे ही बनो कुछ लोगों की नजरों में खटकने का मजा ही कुछ और है आप कितना भी ग्यानियों के साथ बैट लो तजुर्बा हमेशा बेवकूप बनने के बाद ही मिलता है दिल बड़ा रखिये और लोगों को माफ कर दीजिए पर समझ इतनी रखिये कि दुबाडा उन पर भरोसा मत कीजिए बहुत सौक था मुझे सब को जोड के रखने का होस तो तब आया जब मैंने अपने वजूद के टुकडे देखे जिन्दिगी भर कितना भी धन धन कर लो पर मरने के बाद सोग पत्रिका में निधन ही लिखा जाएगा किसी को पाने के लिए हमारी सारी खुसिया कम पर जाती है और खोने के लिए एक गलत फहमी ही काफी है अपने जीवन की तुलना किसी के साथ नहीं करनी चाहिए सुड़ और चंद्रमा के भीच कोई तुलना नहीं जब जिसका वक्त आता है तब वो चमकता है आसु नहोते तो आखे इतनी खूबसूरत नहोती दर्द नहोता तो खुशी की कीमत ही नहोती अगर मिल जाता सब कुछ केवल चाहने से ही तो दुनिया में उपर वाले की जरूरत ही नहोती दुख भोगने वाला आगे चल कर सुख भोग सकता है लेकिन दुख देने वाला कभी सुखी नहीं हो सकता सब्दों के भी कुछ तापमान होते हैं ये सुकून भी देते हैं और जला भी देते हैं ज्यादा खुश रहना भी अच्छा नहीं होता है दोस्तों लोग अक्सर खिले हुए फूल को तोर देते हैं इस्वर तो सिर्फ मिलाने का काम करते हैं रिष्टों में दूर्या बढ़ाने का काम तो व्यक्ति स्वयम करता है सबसे कठिन काम है सब को खुश रखना और सबसे आसान काम है सबसे खुश रहना मिलता रहे कितना भी कुछ लोगों का गुजारा नहीं होता लालच के समुद्र में तेरने वालों को कभी किनारा नहीं मिलता आखे भी खोलनी परती है उजाले के लिए केवल सूरज के निकलने से ही अंधेरा नहीं जाता जिंदगी की राहों में ऐसा अकसर होता है फैसला जो मुश्किल हो वही बहतर होता है अकसर वही दिये हातों को जला देते हैं जिनको हम हवा से बचा रहे होते हैं जो अंधेरे से गुजर चुके हैं बस वो ही जानते हैं कि जब कुछ नजर ना आए तब क्या-क्या दिखाई देता है सोच ये नहीं होनी चाहिए कि रास्ता अच्छा मिले बलकि ये होना चाहिए कि जहां पाव रखे वो रास्ता अच्छा हो जाए